हमिपर उद्ध्यान वीवाग के पास सर्थ मौसम के 43 सो पौदों की पहली खेप पहुँच चुकी है बागवानों को सेव, पलम, आडू, कीव, खुमानी के पौदे डिमांड के मुताबिक बाट जा रहे हैं हालांकि फल्दार पौदे बीते वर्ष के मुकाबली थोड़ा महंगे है उद्यान वीवाग में सबी बौदों को डिमांड के मुताबिक सप्लाई वेज दी है ताकि बागवानों को गर्दवार के नस्दीक बहतर कौईटी के पौदे मिल सके हमिर्पूर डांक वाली के पास पौदों को खिरिगने के लिए दिन बर लोगों की काफी दीड उमर रही है बतारें की उद्यान वीवाग में कीवी के 500 पौदे पालंपूर युनिवस्टी से मंगवाए गए थे जो की हर ब्लॉक को 100-100 के हिसाब से दिये गए थे जो की ब्लॉकों में हाथो हाथ ही बिग गे बागवानों को कीवी का एक पौदा 150 रुपे में पढ़ रहा है कीवी के पौदे अब शिमला वस्टोरन की नरस्रियों से मंगवाए गए हैं ताकि बागवानों को डिमान के मताविक पौदे मुहिया करवाए जा सके उद्यान विवाग की नरस्रियों में अब से पौदे हाथो हाथ ही बिग रहे हैं हालां की पौदों के दाम बीते वश के मुकाबले बढ़े हैं पागवानों को से पौदा 50 रुपे आडु का 50 रुपे पलम का 50 रुपे और खौदे पौदे में बिग रहा है विवाग ने डिमांड के मुताबिक सभी बलोकों को पौदों की खेप बेज दी है ताकि वागवानों को बहतर क्वाल्टी के पौदे गर्दवार में मिल सके जिला उद्यान परसार अधिकारी अशोप कुमार शर्मा ने बताया कि लोगों की डिमांड को देखते हुए पौदे मगवाई जा रहे हैं उन्हों ने बताया कि सेव के पौदों को लेकर जाएदा डिमांड आ रही है और वागवान सेव के पौदों को ख्रीद कर ले जा रहे हैं रणबीर सिंग ने बताया कि वागवाने का बहुत शौक है और इसी के चलते आज भी सेब के पौदे ख्रीते हैं ताकि गर में जाकर लगाए जाएंगे पहीं एक अन्य बुजूरी से आई हुए किसान ने बताया कि हर साल ही पौदे वीजते हैं और इस बार भी सेब और लिची के पौदे लेकर जा रहे हैं HRTC निगम की बसों में टांका मार कंडक्टरों पर मिकेल कसने के लिए बिवाग ने कमर कसली है और इसी के तहट योजने बद तरीके से ऐसे कंडक्टरों पर पैनी नजर रखी जा रही है बता दें कि हाई टेक तरीके से हमिरपूर में टांका मार कंडक्टर काम कर रहे हैं और बर्ट साइब ग्रूप बना कर एक दूसरे से जानकारियों का आधान पर दान करके टांका मार कर पैसे जुटा रहे हैं जिसे दिन दिहाडे निगम को हजारों पे का चूना लग रहा ह टांकामार कंड़क्टरों को पकड़ने के लिए आरेम हमीपूर ने चेताया है कि अगर ऐसा करते हुए कंड़क्टर पकड़े जाते हैं तो कानून सकत कारवाई अमल में लाई जाएगी अक्सर गाटे का रोना रोने वाले हिमाचल पत परिवहन निगम को उभारियं के लिए निगम परबंदन हर तरह के एक्सपेरिमेंट करता रहता है इस गाटे के लिए कहीं न कहीं भी बस कंड़क्टर भी जिम्मेधार हैं जो आए दिन टांका लगाने और फ्लाइंग से बचने के लिए नए नए तरीके अक्तियार करते रहते हैं जानकारी के अंसार कई जगों पर HRTC डिपो के कंड़क्टर बड़सैप ग्रूप बनाकर एक दूसरे को फ्लाइंग की लोकेशन को लेकर अप्रेट देते रहते हैं इस बात का खुलासा उस बक्त हुआ जब हमीर पर निकवर प्रवंदन ने ऐसे दो ग्रूप पकड़े इन ग्रूपों में दिन बर मैसेज चलते रहते हैं और बताया जाता है कि फ्लाइंग की मुवेंट आज की इस तरफ हुई है और कौन सा रूट क्लियर है जानकारे के मताबिक पिछले कुछ समे से फ्लाइंग स्कॉईट के हाथ ऐसा एक भी मामला नहीं आ रहा था जिसमें कोई कंड़क्टर टांका लगाते हुए पाया गया हो कुछ समे के लिए तो निगम को लगा कि शायद पिछले मामलों से सबक लेते हुए कंड़क्टर सचेत हो गये हैं और इमानदारी से अपना काम कर रहे हैं लेकिन निगम के हाथ दो ऐसे बरसे ग्रूप लगे हैं जो कंड़क्टरों ने बना रखे थे इसमें बे एक दूसर इनमें से कईयों को सस्पेंट भी किया गया है कुछ महपूरफ एक कंड़क्टर ने बम की अपवा फैला कर पूरी की पूरी बस को खाली ही करवा दिया क्योंकि उस बस में दो चार यात्रियों को छोड़कर किसी को टिकेट नहीं दी गई थी आरेम हमीपल भीवेक लखन पाल का कहना है कि टांका मारने के लिए कंड़क्टर वर्सेफ ग्रूप के मादम से काम कर रहे हैं उन्होंने बताया कि कुछ वर्सेफ ग्रूप विवाद की नजर में है जिनको लेकर चान बीन की जा रही है उन्होंने चेताया है कि अगर कोई कंड़क्टर टांका मारते हुए पकड़ा जाता है तो उसके किलाब कड़ी कारवाई अमल में लाई जाएगी